हेलो नमस्कार अस्सलाम वालेकुम, आप सभी का स्वागत है यूट्यूब चैनल Anwar Rangrez में। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब भी करें हमारा यूट्यूब चैनल, इस वीडियो को शेयर भी करें और इस वीडियो को पूरा आप देखेंगे तभी आपको कर दो कहते हैं कि हर एक चीज़ जो परत चढ़ी हुई है कुछ खिलाड़ियों के ऊपर हम बिल्कुल हटाने की कोशिश करेंगे, आपको सच्चाई से रूबरू कराने की पूरी कोशिश करेंगे। पर इसके लिए आपको प्लीज़ पूरा वीडियो आप जरूर देखें, क्योंकि इसमें हम आज आपको बताने वाले हैं कि प्रियंका चाहर चौधरी का जो ग्राफ bigg boss 16 के अंदर रहा वो किस हिसाब से अपनी गेम उन्होंने खेली। स्टार्ट होता है एक ऐसा किरदार bigg boss 16 के अंदर आता है जो कहीं ना कहीं कलर्स पे उड़ारिया जैसे एक बेहतरीन शो देता है, जहां पे उस किरदार को बहुत प्यार किया जाता है, एक फैंडम उनके साथ आता है, अंकित भी उनके साथ आते हैं और स्टार्टिंग के हफ्तों के अंदर वो ज़बरदस्त तरीके से अपने पॉइंट ऑफ व्यू रखती हुई एक लीडरशिप क्वालिटी के साथ साथ एक बेहतरीन ज़बरदस्त खिलाड़ी भी वो दिखती है। सलमान सर के सामने जब वो रहती है तो वो कहती है कि अंकित और उनका बॉन्ड इतना बेहतरीन है कि वो इशारों में एक दूसरे की बात समझ लेते हैं, लेकिन गेम के अंदर हमने देखा कि समझाने के बाद भी वो एक दूसरे की बात नहीं समझ पा रहे थे। कई आरोप भी प्रियंका ने लगाए अंकित पे कि अंकित उनके हिसाब से खेल नहीं रहा, और अंकित ने आरोप लगाए कि तुम जो भी मेरे साथ करना चाह रही हो कंटेंट और फुटेज के लिए कर रही हो जिससे मैं बच पाऊँ, ये आरोप भी अंकित ने लगाए। सलमान सर के सामने जो बातें कही गई थी कि बिल्कुल इशारों में एक दूसरे की बात समझ लेते, लेकिन घर के अंदर वो एक दूसरे की बात बोलने चिल्लाने के बाद भी नहीं समझ पाए थे, वो भी हमने देखा। तो इसी पे से कुछ चीज़ें हैं, लेकिन मैं फिर दोबारा कह रहा हूँ ये पूरा वीडियो आप देखोगे तो आपको पूरा किरदार समझ आएगा प्रियंका चाहर चौधरी का कि bigg boss 16 के अंदर वो उनकी गेम कैसे रही। स्टार्टिंग के हफ्तों में हमें भी बेहतरीन गेम लगी थी, लेकिन धीरे धीरे जब उन्होंने गेम स्टार्ट खेल करना स्टार्ट किया तो बहुत ही अपने ट्रैक से हटती हुई, थोड़ा सा फेक गेम, बेनिफिट के लिए लोगों का यूज करना, और जिस हिसाब से एक लीडरशिप क्वालिटी तो थी लेकिन लीडर के साथ साथ अपने लोगों को साथ लेकर ना चलने में वहाँ से कमी हुई, जहाँ पे दूसरा ग्रुप जिसको मंडली का नाम दिया जा रहा है वो अभी तक आप लोगों को साथ लेके चल रहे हैं। वही प्रियंका जी के ग्रुप में भी कई ऐसे अहम रोल और किरदार थे जिनको वो साथ लेके नहीं चली, उनसे अपना बेनिफिट और उनको पीछे जाते हुए छोड़ते आगे बढ़ती हुई चली जा रही है। जैसे कि आपको पता है गौतम विज का भी निकलने के पीछे सबसे बड़ा योगदान प्रियंका चाहर चौधरी का ही था, नहीं तो वो शायद नहीं जाते अगर उस टास्क के अंदर वो थोड़ा सा उनका फेवर रखती। तो यहाँ पे अब समझेंगे कि किचन के अंदर एक फाइट हुई थी, और किचन के अंदर जो एक फाइट हुई थी वहां पे फाइट हुई थी आपकी श्रीजीता और गोरी नगोरी के बीच में। गोरी नगोरी और श्रीजीता के बीच में जो फाइट हुई थी उस फाइट में आपने देखा होगा कि प्रियंका ने श्रीजीता का पक्ष ना रखते हुए गोरी नगोरी का साइड दी थी, और गोरी नगोरी को कहा, जब श्रीजीता ने कहा था किचन में कि तुम गंदे हाथ मत लगाओ, यहाँ पे एक कपड़ा मत रखो, जो बेहतरीन तरीके से प्रियंका चाहर चौधरी ने गोरी नगोरी का पक्ष रखा और यहाँ पे श्रीजीता को बहुत डांटा। वो एपिसोड आप जाके देख भी सकते हो, श्रीजीता को बहुत डांटा। उसका सबसे बड़ा नुकसान हुआ कि उसी वीक श्रीजीता को घर से बेघर किया गया। एक बड़ी ऑडियंस जुड़ी गोरी नगोरी और यहाँ पे प्रियंका जी के साथ।
और लगातार उनकी गेम को प्यार दिया। लेकिन यहाँ पे सच्चाई ईमानदारी से उन्होंने अपनी बात रखी और श्रीजीत श्रीजीता जहाँ गलत थी वहाँ पे उनको गलत कहा। आगे चल के हम देखते हैं कि यही फाइट जब अर्चना के साथ गोरी नगोरी की होती है तो उस फाइट के अंदर वो साथ देती दिखती है अर्चना का, और यहाँ पे वो गोरी नगोरी के अगेंस्ट खड़ी हो जाती है, जहाँ पे करण जौहर भी आके कहते हैं कि डकैती और चोरी के अंदर, वो आपने पूरा एपिसोड देखा होगा, तो वहाँ पे बिल्कुल गलत जाते हुए दिखी प्रियंका जी, क्योंकि उन्होंने अर्चना की साइड रखी। अर्चना जब घर के अंदर थी, जब उनकी शिव ठाकरे से फाइट हुई थी, जब उन्होंने पूरा फेस पकड़ लिया था शिव ठाकरे का, वहां पे भी कोई मुद्दा नहीं बनाया प्रियंका जी ने, चुपचाप रही, कुछ भी नहीं कहा, शांति से, क्योंकि एक बड़ा खिलाड़ी वहां पे टारगेट हो रहा था, इसलिए उन्होंने कुछ नहीं कहा और अर्चना को अपने पक्ष में लाने की पूरी कोशिश उनकी। अर्चना घर से बेघर हो जाती है, जब अर्चना घर के अंदर आती है तो अर्चू बेबी अर्चू बेबी से उनको नवाजा जाता है। और यहाँ पे जब अर्चू बेबी घर के अंदर आती है, जब उन्हीं की नाक में दम करती है, जो पहले वो सबकी नाक में दम कर रही थी तो अर्चू बेबी ठीक थी, लेकिन जैसे ही इनको टारगेट करने लगे तो अर्चू बेबी अब गलत हो गई। तो प्रियंका जी ने उनको भी कई जगह, और अभी तक उनकी नहीं बन रही है, क्योंकि अब अर्चू बेबी प्रियंका जी को भी टारगेट कर रही है। तब दूसरों को टारगेट कर रही थी जब कोई ठीक था, लेकिन जब खुद को टारगेट किया तो वो खिलाड़ी इनको पसंद आना बंद हो गया। जबकि स्टार्टिंग में आपने खुले तौर पर उनका समर्थन किया अर्चना का। यहाँ पे बाकी घर वालों ने भी कहा था कि प्रियंका जी आप ये सही नहीं कर रहे, ये प्रियंका जो अर्चना की गेम है थोड़ा सा वीक जा रही है और पर्सनल टारगेट कर रही है लोगों को। पहली फाइट हुई किचन के अंदर श्रीजीता और गोरी की, आपको मैंने बताया। उसके बाद एक फाइट होती है गोरी और अर्चना की, उस फाइट पे भी आप, आपको बता चुके हैं। उसके बाद घर पे इन्होंने कहा कि जो ये लोग हैं, जो मंडली है, ये फ्रेंडशिप के नाते एक दूसरे के साथ आगे बढ़ रहे हैं। आपने अभी पिछला एपिसोड ही देखा होगा जहां पे प्रियंका जी फोम लगाती है शालीन के और टीना के, और फोम लगा के जब उनका हाथ झटकता है तो उनको बहुत कुछ गलत बोलती है, बहुत कुछ गलत बोलती है। लेकिन कल का एपिसोड ही आपने देखा होगा जहां पे उन्होंने कहा कि मेरा दोस्त है इसलिए मैं इसे नॉमिनेट नॉमिनेट नहीं करना चाहती, इसे सेव करना चाहती हूँ, मैं सौंदर्या और सौंदर्या और सुम्बुल को नॉमिनेट करती हूँ। तो एक सॉफ्ट टारगेट थे ये, क्योंकि उनको भी पता लग चुका था कि अगर मैं शालीन को टारगेट करती हूँ तो शालीन अभी कहीं जाने वाला नहीं है। लेकिन एक हफ्ते मतलब चार या पाँच दिन पहले एक फोम टास्क के अंदर आपने खड़ी खोटी जो कहना था वो आपने शालीन को सुनाया, और उसके बाद आप ये कह रहे हो कि आप उसे सेव करना चाहते हो कि उसका एक अच्छा दोस्त है, और ये दोस्ती कैसी है, क्योंकि उस दोस्ती के बीच में भी आप कहीं ना कहीं दरार का काम कर रहे हो, क्योंकि आप जब टीना के पास बैठते हो तो आप शालीन की बुराई करते हो कि इसको समझ नहीं पा रही, जब आप शालीन के पास बैठते हो तो आप टीना की बुराई करते हो। यहाँ पे बहुत ही बेहतरीन तरीके से अर्चना ने एक बात कही कि बीच के अंदर एक ऐसी दीवार प्रियंका बन चुकी है, क्योंकि उन्हें पता है जैसी मैं यहाँ से हटी और ये दोनों एक दूसरे के सामने आ गए, एक दूसरे से अच्छा इनका बॉन्ड बन गया, तो मेरे साथ कौन, मेरे साथ कौन।
तो ये भी है कि ये भी देखने को मिल रहा है कि प्रियंका को कहीं ना कहीं अब टीना का साथ चाहिए, शालीन का साथ चाहिए, इसलिए उन ग्रुप का एक हिस्सा बनी हुई है। क्योंकि जब भी वो टारगेट भी करती है शालीन को, फोम भी लगाती है और दोस्ती की दुहाई करके उन्हें सेव भी कर लेती है। तो ये कैसी दोस्ती हुई कि आप चार दिन पहले जिसके मुंह पे फोम लगा रहे थे, जिसको इतना कुछ उल्टा सीधा आप सुना रहे थे, और अब आप कहते हो कि वो आपका दोस्त है तो आप उसे सेव करना चाहते हैं। तो यहाँ पे बिग बॉस और हम लोग भी नहीं समझ पा रहे, इसीलिए बिग बॉस ने सभी लोगों को, सदस्यों को बुला के पूछने की कोशिश करी है कि प्लीज़ बताएं कि इनकी गेम ऐसी क्या है। तो यहाँ पे हम ये भी देख रहे हैं कि वो किसी की किसी भी मुद्दे में जाती है, जैसे कल के एपिसोड में देखा लगातार सौंदर्या के साथ वो चिल्ला रही थी, बोल रही थी, किसी को बोलने नहीं देती। उनका एक, एक छोटा सा एक फॉर्मेट है कि मुझे ऊंची आवाज़ बनानी है, सामने वाले को गलत ठहराना है, पॉइंट खींच के कहीं ना कहीं उसी पे वार करना है, चाहे मैं गलत हूँ या सही हूँ, लेकिन मेरे को अपनी जो वॉइस है वो उससे हाई रखनी है, जिससे मैं बाहर एक कहते हैं ना कि किरदार अच्छा लगे, डरती नहीं है, बुलंद आवाज़ रखती है प्रियंका, वो किरदार लोगों को प्यार मिले और उसी हिसाब से वो लोग उसे जज करें कि बहुत कुछ बोला, बहुत कुछ सुनाया। तो यहाँ पे दोस्ती आप कभी किसी से नहीं बना पाए, आपकी दोस्ती किसी से नहीं हो पाई। आप जिस ग्रुप को लेके साथ चल रहे थे आज वो पूरा बिखर चुका है। वहीं दोस्ती की दुआई देकर आप मंडली पे जो आरोप लगा रहे थे वो लोग आज भी अपने लोगों के लिए खेल रहे हैं, आज भी वो एक दूसरे के साथ हैं। तो जो आरोप आपने जो दोस्त, जो दुश्मन, ना ही आपने तगड़ा कोई दुश्मन बनाया इस गेम के अंदर, ना ही आपने कोई बेहतरीन दोस्त दोस्त कमाए इस घर के अंदर। कहीं ना कहीं आपने खाली अपने बेनिफिट के लिए किरदारों को अपने साथ जोड़ा और जब जिस किरदार का रोल पूरा हो उसे आप साइड करते चले गए। अब आपका एक किरदार जो चल रहा है टीना और शालीन के साथ, वो किरदार भी आपको बेनिफिट के लिए चाहिए, क्योंकि आज, और जिसे शिव ने भी कहा कि अब ये फाइट करती नहीं दिख रही है, क्योंकि बैकअप होना बहुत ज़रूरी है। आप सीधा सीधा एक स्ट्रॉन्ग खिलाड़ी को टारगेट नहीं कर पा रहे, आप शालीन से, आप शिव से फाइट नहीं कर पा रहे, आप एमसी स्टैन से सीधा सीधा फाइट नहीं कर पा रहे, क्योंकि पीछे एक बैकअप नहीं है। क्योंकि अगर आप इन दो खिलाड़ियों को टच करते हो और इनसे फाइट करते हो, जैसे मैं अभी भी कहता हूँ कि अर्चना एक तगड़ा खिलाड़ी है, वो टारगेट करने से घबराती नहीं है, वो सीधा सीधा मुंह पे बोलती है। वहीं आप अब थोड़ा सा बचते हुए पिछली गली का रास्ता पकड़ रहे हो, जबकि आप पहले कह रहे थे कि वन मैन आर्मी आप सिंगल हैंड ये गेम खेलना चाहते हो, किसी से घबराते हो नहीं। इन दिनों में आपकी गेम डामाडोल दिख रही है, क्योंकि आप सीधा टारगेट करने से घबराने लगे हो, क्योंकि आपको पता है कि पीछे कौन, पीछे तो कोई अब खड़ा ही नहीं हो पा रहा, ना शालीन होगा ना टीना होगी। टीना की शिव से भी अच्छी पड़ती है, टीना की एमसी से भी अच्छी पड़ती है। अगर आपने इन दोनों को टारगेट किया तो टीना आपका पक्ष नहीं रखेगी, और वहाँ पे अगर आप देखोगे शालीन भी आपका दोस्त तो है, लेकिन वो भी आपके साथ नहीं खड़ा होगा। तो आप अकेले फाइट किससे कर सकते हो? तो अकेले फाइट आप खाली सौंदर्या से कर सकते हो, अर्चना से कर सकते हो, और कहीं ना कहीं आप एक वीक खिलाड़ी समझ के कहीं ना कहीं आप सुम्बुल तौकीर खान को पकड़ सकते हो कि चलो इसके पीछे तो हम बोल देंगे तो इसको हम जवाब भी दे सकते हैं। उसमें भी आपने तकिया कलाम लपेट के बहुत ही नॉमिनेट जो किया वो भी सारे हिंदुस्तान ने देखा है कि उसके पीछे भी आपकी क्या मंशा थी। तो ये मेरे अकॉर्डिंग इनकी गेम है कि जरूरत के हिसाब से कुल मिला के अपने बेनिफिट के हिसाब से लोगों को चुना और उनका बेनिफिट लिया, और जब काम उनका पूरा हुआ तो वहाँ से अपना रास्ता निकालते हुए आगे बढ़ने की कला। तो ये चीज़ें थी, क्योंकि कहीं पे भी इनकी गेम में एक स्ट्रॉन्ग पर नहीं दिखा, कहीं पे भी इनकी दोस्तियाँ सच्ची नहीं दिखी, कहीं पे भी इनकी दुश्मनियाँ दुश्मनी भी सच्ची नहीं दिखी। इसीलिए बिग बॉस मेकर्स और आप और हम सब भी कंफ्यूज है कि जो प्रियंका जी की गेम है वो क्या सच में शून्य है, क्या सच में वो गेम शून्य है? और मुझे तो लगता है कि सच में वो गेम शून्य है, क्योंकि उस गेम के अंदर कोई भी ऐसी धार नहीं है। क्योंकि आपने जरूरत के टाइम पे गौरी का भी साथ दिया, जरूरत के टाइम पे आपने अर्चना का भी साथ दिया, जरूरत के टाइम पे आपने गौतम का भी साथ दिया, जरूरत के आपने सा, सामने आपने टीना का भी पक्ष रखा, और जरूरत के हिसाब से आपने हर एक किरदारों का साथ दिया जब आपको उससे बेनिफिट मिल रहा था। और जैसे ही आपको बेनिफिट मिलना बंद हुआ, आपने अपना रास्ता चेंज किया और फिर आपने कह दिया कि मैं क्यों डरूँ, मैं क्यों बोलूँ। तो चिल्ला के, शोर मचा के अपना पॉइंट को सही कहना और उस चिल्लाने के पीछे आप कितने सच्चे हो वो भी ऑडियंस देखती है, क्योंकि बिग बॉस बहुत ही डीपली एक ऑडियंस देखती है, ना कि कोई किरदार या कोई सीरियल चल रहा है कि बस एक एपिसोड देखा और भूल गए। तो हार्डकोर फैन बहुत ही डीपली देखते हैं। तो यहाँ पे मुझे भी लगती है कि प्रियंका जी की गेम थोड़ी सी एक नैरेटिव है, बेनिफिट के लिए खेलती हैं और सच्चाई नहीं दिखती उनकी गेम में। एक, एक, एक होती है ना कि रियलपन दिखता नहीं है कि किसी से अगर वो हाथ भी मिला रही होती है तो उसमें भी लगता है कि शायद अब बेनिफिट होगा इसीलिए वो उस तरफ हाथ बढ़ा रही है। तो ये मुझे लगता है उनकी गेम के अंदर। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक जरूर करें, comment करके भी हमें बताएं, और हमारा यूट्यूब चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें, जिनसे आपके लिए हम और भी नए नए वीडियो लेके आते रहें। तो मिलते हैं शाम को लाइव के लाइव में, और उसमें भी इन्हीं मुद्दों के साथ हम आपके साथ जुड़ेंगे, मिलेंगे। तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं लाइव में। शून्य।